हेलो फ्रेंड्स दोस्तों रीठा एक ऐसी चीज है जो कि हर किसी के दिमाग में जब लिया आती है तो लोग ज्यादा तर यही सोचते हैं कि रीठे का इस्नमाल करके हम अपने बालों को काला कर सकते हैं जो कि बिल्कुल सकते हैं लिकिन कि आप जानते हैं कि रीठा केवल बालों को काला करने के लिए ही काम में नहीं आता है यह बालों की बहुत सारी समस्यां को दूर करने के लिए भी काम में आता है कई लोगों को ये लगता है कि काली से गोल-गोल मोटे-मोटे बीच को ही हम रीठा कह सकते हैं लिकिन क्या आप जानते हैं कि रीठा वास्तव में क्या होता है दोस्तों रीठा शैंपूज बनाने के लिए और बालों की क्वालिटी को बहतर बनाने के लिए ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है आजपर मार्केट के अंदर जो भी केमिकल से बने हुए शैंपूज अवेलिबल हैं उनका इस्तेमाल बालों पर करने से हमारे बालों में कुछ पलकी चमक जरूर आती है लेकिन अधरूनी तरीके से हमारे बाल डामेज होने लगते हैं क्योंकि बोस्ट केमिकल से भरा हुआ शैंपू हमारे स्कैर्प को अनहल्दी कर देता है और काफी ज्यादा ड्राय भी कर देता है लेकिन अगर आप रीठे से बने हुए शैंपू का इस्तेमाल करते हैं तो ना केवल ये हमारे स्कैर्प को नरिश करता है बनकी हमारे बालों को कावा बनाकर उन्हें चमकदार बनाने में भी मदद करता है अब आप सोच रहे होंगे कि हम रीठे का इस्तेमाल किस तरीके से कर सकते हैं क्या हमें बाजार से शैंपू खरीदना होगा या फिर रीठे से बने हुए जड़ी गूटियों का इस्तेमाल करना होगा आपको इतने सारे काम करने की जरूरत नहीं है दोस्तों आप minimum quantity लेकर भी अपने बालों को अच्छा और सुन्दर बना सकते हैं जरूरी नहीं है कि आपको बहुत सारी चीजों को इखटा करने की जरूरत है चले जानते हैं आज कुछ ऐसे आसान से उपायों के बारे में जरूरा आपके बालों को नरिश करके काला और चंकीला बनाने में आपकी मदद करेंगे दोस्तों अपने बालों को सुन्दर बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है स्कैल्प को नरिश करना अगर आपका scalp बहुत ज्यादा dry है और आपको dandruff या फिर रूसी की समस्या है तो आप हिना के powder के अंदर दही मिला कर उसे अपने scalp पर लगा सकते हैं आप चाहें तो इसके अंदर आप रीठे का powder भी मिला सकते हैं ये आपके scalp को अच्छे तरीके से नरिश करेगा और जब आप इसे wash करेंगे तो आपके scalp से साला dandruff भी साफ हो जाएगा अगर आपके बालो में बहुत ज्यादा damage की problem है तो रीठे के powder को आप शिककाई के powder के साथ mix करके महंदी की तरह अपने बालो में लगाईए आप चाहें तो इसके अंदर भेंदी भी मिला सकते हैं ये optional है आपकी मरजी है आप चाहें तो मिला सकते हैं या पिर रहने दी सकते हैं इस अच्छे तरीके से बालो में hair pack की तरह लगाईए और सूपने के बाद अच्छे तरीके से wash कर दीजे इस बात को खास तौर पर ध्य ज्यादा कमजोर होते हैं और बहुत ज्यादा तूटते हैं अपने बालों को जटक कर साफ न करें ऐसा करने से बाल और ज्यादा डैमेज हो जाते हैं अगर आपने हेड़ वाश किया है तो बालों को पुरे तरीके से सूपने दीजिए और उसके बाद ही अपने बालों में इसा करने से आपके बाल डैमिज से भी बच जाएंगे और पूरे तरीके से सुलज भी जाएंगे बालों को सुलजाने के लिए सबसे अच्छी ट्रिक यही है कि आप बालों को निचले सिरे से सुलजाना शुरू करें कई लोगों को या आदत होती है कि वो अपने बालों को उपनी सीरे से सुलजाते हैं और सुलजाते सुलजाते जब वो end तक पहुंचते हैं तो इनके बालों का काफी बड़ा हिस्सा जड़कर या फिर तूटकर अलग हो जाता है इसलिए अगर आप अपने बालों के निचले सीरे से शुरुवात करेंगे तो आपके बाल बहुत ही कम तूटेंगे और आसानी से सुलज भी जाएंगे तो दोस्तों ये है कुछ फायदे रीथा के जाप के बालों को चमकदार बना सकता है इसे स्ट्राइज जरूर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए